Balodabajar जिले में महानदी की तेज बहाव से मोहन घाट का कटाव लगातार जारी है। दरअसल पूरा मामला मोहन ग्राम पंचायत का है, जो महानदी के किनारे बसा है। हर साल बारिश के मौसम में महानदी यहां अपने उफान पर आती है। इसके साथ ही नदी के तट को कई मीटर तक अपने अंदर समाहित कर लेती है। अब तक करीब 500 मीटर नदी किनारे की जमीन महानदी में समाहित हो चुकी है। बीते कई वर्षों से लगातार हो रहे मृदा कटाव से ग्रामीण भयभीत और चिंतित हैं। इस पूरे मामले पर ग्रामीणों से चर्चा की हमारे TV24 के संवाददाता चतुर्मूर्ति वर्मा ने।
नदी के तेज वेग से लगातार कटाव जारी है। इस वक्त हम मोहन घाट में मौजूद हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि ये महानदी है और महानदी का पार जो है वो किस तरीके से जो है वो कट गया है। और इस कटाव के कारण बरसात के दिनों में गांव तक पानी पहुंच जाता है। लोगों के लिए जो है वो काफ़ी दिक्कतों का लोगों को सामना करना पड़ता है। कुछ लोग यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये कटाव जो है कब से चल रहा है और किस तरीके की परेशानी होती है आप लोग।
ये कटाव है, जब से रेम चालू हुआ है रेत घाट, तब से कटाव ज़्यादा कटाव हो रहा है।
लगभग कितने किलोमीटर का एरिया अभी तक कट चुका होगा और कितने यहाँ लोग हैं वो प्रभावित हुए होंगे?
अभी करीब करीब आधा किलोमीटर से ज़्यादा कट चुका है, महानदी में घुस चुके हैं।
कितने कितने किसान का जमीन जो है वो चले गया होगा?
20-25 किसान के जमीन पूरा अंदर घुस गए हैं।
उनको कुछ मुआवजा वआवजा किसी तरीके?
कुछ मुआवजा वुआवजा कुछ नहीं मिला है।
कटाव को लेके आप लोगों ने कहीं शिकायत किया होगा, कुछ किया होगा?
हाँ, कटाव को लेकर के इसमें पेंचिंग कटाव किया जाए करके मुख्यमंत्री के पास गए रहे हैं, कलेक्टर के पास गए रहे हैं, एसडीएम के पास गए रहे हैं, तहसील के पास गए रहे हैं, सबके पास चल देना। हमारा अभी तक हमारे मन की कोई सुनवाई नहीं करत गाँव वाला।
बरसात अभी फिर से लगने वाला है, फिर से कटाव होगा, कितनी बड़ी चिंता मानते हैं?
हाँ, बहुत बड़ी चिंता की बात है। यहाँ हजार जनसंख्या यहाँ गुंजाइश करते हैं, पूरा बाढ़ आते हैं तो इधर उधर त्रस्त रहते हैं हम लोग।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है बरसात के पहले ग्रामीणों को चिंता सताने लगी है कि बरसात में फिर से कटाव जो है वो शुरू होगा और नदी का पानी वो गांव तक पहुंचेगा, जिससे उनका जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा। चतुर्मूर्ति वर्मा, TV24, Baloda Bazar.